महोबा शहर कोतवाली लाके के सुभाश नगर मोहले में 20 दिन पहले सिक्षामित्र समेट 4 लोगों से सरकारी नोक्री दिलाने के नाम पर 21 लाग की ठगी करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है जिसके बाद पुलिस अदिक्षक ने इस घटा का मुकटमा दर्जकर ततकाल पुलिस टीमों को रवाना किया और आरोपी की तलाज शुरू कर दी यही वज़ा है कि पुलिस ने घटा के 20 दिन बाद आरोपी मास्चमाईन रोबिन सिंग को गिरफतार कर लिया है और इतना ही नहीं पुलिस ने ठगी के दोरान दिये गए 21 लाख रुपे भी बरामच किया है देखे थाना कोथवाली पर एक व्यक्ति द्वारा एक प्रातना पत्र प्रस्तोत दिया गया था कि उसको वा उसके परिजनों को नौकरी में दिलाने के नाम पर ठगी करके एक व्यक्ति उनसे 21 लाख रुपे जो है ठग कर चला गया है इस तरह की सूझना प्राप्त होने पर त्वरित सन्यान लेते हुए उचित धाराओं में ये मुकदमा पंजिपित कराया गया था केमो का गठन इसमें किया गया था और क्लोज मॉनिटरिंग की जा रही थी इसी के खम में आज एक व्यक्ति को महुबा पुलिस वारा पकड़ा गया है